सो हें गाइस वेल्कम बैक तो चैनल कैसे हो आप सब आप होब कि आप सब सेफ हो गए और आज हम करने जा रहे हैं और सिलेशन क्लास 11 का फिजिक्स का चाप्टर कर 20 मिनट रिविजन सीरीज आपको यह पसंद आ रही हो तो इस वीडियो को लाइक कर दो चैनल को कर दो और यार अगर यह सब कर रहे हो तो मैं इस्ट्राग्राम को भी फॉलो कर दो लिंक डिस्क्रिप्शन में सो वीडियो शुरू करने से पहले छोड़ी सी इन्फॉर्मिशन दोना चाहता हूं कि आनकैडमी पे इस समय स्पेशल प्राइज ऑफर चल ला है जहां पर आप कि आपको यह कोड याद हो गया हो इंग्लिश वर्ट कोड यूज करो और आपको 10% आफ तक के डिस्काउंट देखने को मिलेंगे दूसरी बार नीट 2022 एस्पिरेट्स के लिए विक्टरी बैच स्टार्ट हो रहा है तो वो भी आप जाके एंड्रोल हो सकते हो उन सभी बैच अपने इंप्रोब्मेंट जंडी का अइनरेसिस देख सकते हो कि कैसे कैसे टेश में अपने इंप्रूफ क्या कि इंक इन टॉपके इंप्रूफ किया तो वह सबसे बढ़िए बात आपको अपनी performance analysis देखने को मिलती है तो इसलिए आप इन सभी चीजों पेंडोल हो सकते हैं सभी चीजों का लेंगा इस डिस्क्रिप्शन में दे रखा है इंग्लिश वर्ड कोड यूज लगाओ प्लाच एकॉनिक में रोल हो जाओ और इस ट्रेस को भी जॉइन कर लो जो कि हो तो हैपी क्रिस्मस तो आल अफ यू पहले से अडवांस में तो सबसे पहले हम पिरियोडिक और ऑसीलेटरी मोशन के बारे में पढ़ने वाले तो अगर हम बात करूं पिरियोडिक मोशन की तो देखो पिरियोडिक मोशन एक ऐसा मूवमेंट होता है चो कि एक सर्टेन इं इसका एक्जांपल ले सकता हूं बाकिए एक्जैंपल साब डेफिनेटली कमेंट बॉक्स में लिखके बताओं अगला टॉपिक हमारा है ऑसीलेटरी मोशन से रिलेटर जो कि एक अच्छी चीज है ऑसीलेशन इस गोइंग बैक और फॉर्ट बिट्विटेटली बिट्विन मोशन भी हो सकता है जो कि बार-बार अपने आपको रिपीट कर रहा है इनर रेगूलर साइकल बार-बार एक साइकल उसकी चलती जा रही है बार-बार वही साइकल बार-बार दोहरा रही है उस टाइप की पिरियोडिक मोशन को मैं ऑसीलेशन या फिर ऑसीलेटरी मोशन बो तो वो भी एक टाइप का उसिलेटरी मोशन है बात करते हैं सिंपल हार्मोनिक मोशन की जिसको मैं SHM के नाम से भी जानता हूं उसके बारे में समझते हैं अगर को रिस्टोरिंग फोर्स या फिर मैं टॉर्क की बात करूं किसी भी बॉड़ी पर लग रहा है वो ऑसिलेटरी मो बॉड़ी मोशन में है तो वह हमीशे कोशिश कर रहे है एक्चुल बीरियम पोदीशन पर आने की तो उस टाइप के मोशन को मैं सिंपल हार्मोनिक मोशन का नाम दूंगा जिसको हम एसे चम भी बोलते हैं तो अब हम बात करने वाले जिवेट्रिकल इंटर पर इंटर्प्र हमारा एंगल है और यह एक एंगल जिसको मैंने ओमेगा टी जैसे ठीक हो स्ट्व मेंगा त् लिया ठीक है तो पताए तो यह से highlights होगी क्योंकि की एंगल है आप एक होगा नीचे वाला एक होगा एक होगा एक सेस्वाला एक होगा वाय एक सेस्वाला अब हमेशा एक सेस्वाला कॉंपोनेंट अगर जैसे यह है तो हमेशा को याद होगा आपको हमें न्यूटन लॉज अफ मुशन में बढ़ाया था मैंने यह हमेशा कॉस वाला ओधन रोता है मतलब यह होता है kaws एक होता है तो इस केस्स में यह होगा एक खॉस ओमेगा टी सिम्लर्लिय अगर मैं बात कर और इस वाले वाइड से कॉम्पोनेंट की तो इसमें क्या होगा यह साइन ओमेगाटी तो यह दो आपको याद रखने हैं आप इसके बारें पढ़ते हैं जनरल एक्वेशन है तो देखो यहांपे भी लिखा हुआ है कि अगर बात करें तो एक्वेशन मीन पुदीशन से टिस्टेंस अगर हम पार्टिकल कर ले जहां पर वो समय है तो उसको मैं डिस्प्लेश्मेंट का नाम दूँगा और उस ऐसे में इसको और मैं इसकी एक्वेशन बोलूँगा तो वह हम जनरली यह लिखते हैं जो की बार बार हम एक नाम ले रहें तो वह क्य पूदीशन उसके जो एक्वेशन पूदीशन इफर मीन पूदीशन है उससे उसका मैक्सिमम डिस्टेंस जितना उसने कवर कर रहा है वह जितना वह कवर कर सकता है उसको मैं एम्पिलेट्यूट का नाम दूँगा अब इसका यह जितने भी सब डेफिनिशन वाली बात पर अगर डाइग्राम से समझाओं तो यहां देख सकते हो अब देखो रूख जाओ इसे गया और ऐसे वापस अपनी यहां पर आ गया तो आप दोबार हम पाथ को डिनोट करते हैं रहा एक्स यह मीन पोदीशन इसकी किली विदियम पोदीशन यही वाली है तो आप क्या हुआ उलगेख दो ही चला-चला चलता गया चलता गहां पर आने के बाद यह इसके एक्स्ट्रीम पोगए हम स्क्वाप इस मीन की तरह लोगी दोबार यहां पर फिर这ंन की यहां से यहां कि hi Maxion distance यह यहां कि यहीं तक जा पा रहा है utilizing यहां पर याहीं तक जा पाुरह है तो औंप लिगा और दूं सब्यंस करती है तो यहां से पियाद रख सकतgriff भी यह से समझा जता हूं हमेशा extreme position पीजह extreme position से यहां पर हमेशा velocity zero रहती है समझ लो यह Extreme position पर वेलाशिटी zero रहेगी पर इस जो distance है वो maximum रहेगा जबकि यहां पर मैं बात करूं तो velocity maximum रहती हो distance zero रहता है यहीं से तो चलाना तो यहां तो 0 हो गया और यहां जितना दूर गया तो सबसे जादा इंपलिट्यूट मैक्सीम हो गया दिए के और यहां पे वेलोसेटी जिरो हो जाएगी तो भिए रखना है एक्सट्रीम पर वेलोसेटी रोती है पोडिशन मेंक्सीम मुक्षेम होती है और पुदीशन या फिर एम्पिलिट् eer होता है है रोक हाफ डिषेंस ती वाले लों थे इनके बीच को और So कर द Laura city कंदने सल्वाइब आप और पॉट्ज मेखने महता हो संदा ओर ने ये जीदिफा रहा है तो पाइब इन्ट वन बाइटी यह तो लिखा टूपाइब एक तो पाइब एक बीडियों माइटी क्या होता है एफ मतलब अब नब काइब तो सिम्लरी में ओमेगा को टूपाइब यहां सकते है और इसकी हुर्ट होती है तो इसकी जो हमारी क्या होती है इसकी unisonihone drie廟 की होती सेकेंडे सोसे करब तो मतला फ्रिक MT भी ब्ल सकते हम बात करने वाले क Spaß क्या है टाइम पीरट उप्हों हम पे एक ही फॉर्मला दको यार एक सब्सक्राइब और तो मैं तुम्किनला निकलें एक सकते हो है अब बात करने वाले फेस की जो हमने यह पड़ा था यह से करके फेस क्या होता है तो फीजिकल कॉंटिटी विज रिपर्जेंट स्टेट ऑप मोशन पार्टिकल एक्जामपल से पूदीशन डारेक्शन और मोशन इंस्टेंट किसी वह स्टेंट पर बात करें उसके बारे मे बहुत तो भी होगा चलना तो यह आपकी के चलना है जो भी जैडटेंटी किसका मीनिंग क्या अब भई वासेटी की बारे में बात करते करें चेंड पर्टीकल प्रिकल स्टेंट टॉइस्पेक्ट पता है कितने बाप पहले से बात वीज इकोसी टीयक्स बज़ेग्स बाइ दी एक्स पाई डी टी तो बच्पन से पढ़ते आ रहे हैं मैं आपको मोशन इने स्ट्रेट लाइन में समझा चुका हूँ इस तो सो सुमनों पर एक्स की क्वेशन भी देखी थी एक्स इस इकोज तो एसन ओमेगा टी प्लस फाइव तो डी एक्स पाउडी टीऊज टो वी तो मैं क्या करूं मैं से कॉषिट को डिफ्रेशिेट कर दूंगा तो मुझे 姐姐 solution किया होगा नहीं पता होता है सायन का डिफिरेंसिशन को जो कॉज्ज हो तो कॉज grace और जो यहां पर इसका यह इसको मदिपलाई कर देते हां डिफिरेंसीशन में तो या sit को होग dragons समझ defeating गया होगात कि श Almost का डिफरेंसिशन ऐसे करते हैं यहां sabia जन्रली कोशन निकल कि आ जाती है विलोसिटी का फॉर्मला आ जाता है ओमेगा अडरूट ए स्क्वार माइनस एक्सवार ठीक है एज एक्सेज़ दिस्प्लेस्मेंट हो गया और ओमेगा हमारा यहां पे एंगुलर वेलोसिटी हो गया ठीक है तो यह हमारी चीज़ हो गई सब्सक्राइब कर दोगे तो यहां पे एक्सरेशन आजागा उसका भी याद कर सकते माइनस ओमेगा स्क्वार एक्स तो फॉर्मली आ गए मारे वेलोसिटी और एक्सलेशन की तो दोनों आपको लर्ण करने विलोसिटी का क्या होता है ओमेगा अंडरूट एस्वार मैस एक् तो अब ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन की बारें बात करने वाले इस प्लेस्मेंट वेलोसिटी एक्सलेशन के बारे में ठीक है सबसे पहले देखो आगर डिस्प्लेस्मेंट की अम ग्राफ की बात करते हैं तो हमेश्य साइन फंक्शन यहीं से स्टार्ट होता तो जोनल ओक्लाफ अने चाहिए क्सां सब्सक्राट काॉस का कहुंसा होताया पर RIGHT यहां बात करें ग्राफ की तो यहां यह साइन का ग्राफ जरूर होता है बाट Kenanus मिलें थैस्सलिए से स्टार्ट हो गया को तो बस यह तीनों ग्राफ आपको समझने इसकस को चौत से वह यहां इस फॉर्म में दे रखे हैं आई होब कि आप कुछ इस समझ में आ गई होगी अब हम चलते हैं एनर्जी ऑफ से पढ़ते आ रहे हम यहां क्या करेंगे वी की वैल्यू रख देंगे वी की उपर क्या हमारी वैल्यू आई फॉर्मला है वीजी को स्टू ओमेगा अ में इसक्ट्राइक पूरा तो क्या होगा हमेगा स्क्राइब अगर रखे शाया तो यह थे स्क्ट्राइब को अब देगा हमेगा आप क्या होगया ओं। यहां पर समझाइब आप में एक्स्ट्रीम पूदीशन होती है तो अगर वाइज इको इस टू जिरो एजस्ट अब मीन पूदीशन पर यह तो काने टेक इनर्जी मैक्सिम हो जाएगी हाफ क्योंकि गवर्ण आपक चीज़ करना आप तरह जाती है तो काने टेक एनर्जी मेक्सिम हो जाएगी सिर्डीक में और एक्सट्रीम पोधिशन की यह जिए सब्सक्राइब और इस्टारम को फालो मार देना समझ गया होगए अब बात कर से पोटेंशन एनर्जी की तो पोटेंशन एल्जी माली क्या ती आती है हाफ के एकस्वार तो यह भी आपको याद रखना जो को सिम्लाइब बात है अगर मैं बात करूं एकसिज़ीकुष्ट पर प्लस माइनस या प्लस या फिर माइनस है कि मतलब हम एक्स्ट्रीम पोडिशन प हमारा एकस की वैली हो जाएगी जो कि अब जीरो नहीं है तो आप समझ गये होगे मैंने उपर वार जिसको पर वारा चीज समझ में आगई होगी तो यह प्लस या माइनस में मैक्सिम हो गई के स्क्वार तो अगर हम टोटल मेकानिकल एनरजी की बात करें मतलब भाई कानेट मिक्स कर दो आपस में तो यह कोशन बन किया आती है हाफ के स्क्वार की को लग देंगे हम दोनों को तो यह मारा जाते तो टोटल मेकानिक एनरजी हमेशे कॉंस्टेंट रहती है आपको याद रखना है अब हम बात करने वाले हैं स्प्रिंग ब्लॉक सिस्टम के बारे में ब अब पर एक नोगो इस प्रिंग ब्लॉक सिस्टम की और अवारे मता हुआ उस्टेंटर्स प्रिंग लगी नीचे को इस प्रिंग का हुआ है और स्प्रिंग दे रखा यह तो इसमें आप टाइम पिरिड का क्या फॉमला आएगा लिट टाइम प्रिंग का है तो यह आपको को या रफने था तो वाट हैम विश्द था मांस में पिल्ट को स्टेन्ट यहां लूण कर रोगा है ऊघ्ल पर इस बर्ली कहते गदिया का अब और इस्टा कर दिया और इस चैक नियो कि तौझ में क्या होगा श्वया यहां पर वाले के लिए वाले के लिए वाले के लिए वाले के लिए टाइम पीरिड का फॉर्मला निकल किया जाएगा ठीक है जब कि अगर कुछ ऐसा के सब्सक्राइब कर लिए आपको ने टाइप का फॉर्मला यह बहुत इसके पढ़के जा सकते हो यह इसका फॉर्मला होता है अगर स्प्रिंग का माज गलती से दे दिया ठीक है दोसीती बात अगर सीरीज कॉंबिनेशन की और पैलल कॉंबिनेशन की बात करें तो जैस्ट उल्टा होते से कैपसेटर्स में अगर हम 12 की पढ़ोगे तो उसको छोड़ो पर यहां देख लेते हम स्प्रिंग इसमें क्यों अब देख लेंगे अब देखो जब सीरीज ओ तो तो उल्टा करना है इस प्रिंग वाले में जब सीरीज बोले जब इस सीरीज कॉंबिनेशन हो तो मैं पहले की तरह करना है जैसे one upon key effect is one upon key one plus one upon two plus one upon k3 यह कुछ ऐसे देगा सीरीज को मैं याद रखना ठीक है अगर हम पारलल में हमें ऐसे देखने को मिलेंगा और यहां पर हमें जो के effective होगा वो कुछ इस थारे हो जाएगा जो कि हमने शीरीज में नियुक्ति समझ में आ गया होगा कि जो नोट्स हैं गाइस वह आपको डिस्क्रिप्शन में वरी वेबसाइट पर देखने को मिल जाएंगे उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हो जाके आप डाउनलोड कर सकते हो रिवाइस कर सकते हो जब ही चीज़ आपको समझ प्याने लगेंगे ठीक है तो अब अगर हम सिं सब्सक्रिंग वाले चीज़ों का भी पढ़ लिया रूट एम बाई के हम जन्रेल फॉर्मला लेके सब चीज़ बना देते हैं अगर सिंपल पेंडूलम की बात करूं तो टूपर रूट एलबाई जी लेके चलते हैं अब यहां पे भी दिखो एक्सलेटिंग रिफरेंस फ् पर बढ़ रही है तो जी एफेक्टिव जस्ट जी लेंगे तो कोई टाइम पिरेड में फॉर्मला एंड हम चेंज नहीं करेंगे जनरली वह यह हो जाएगा टूपाई अंडरूट एल बाई जी यूजिकि एफेक्टिव आपे जी के ही उक्यल हो गया कब जब हम पैंड में पेंडिलम को लिफ्ट में रख रखा है और लिफ्ट कॉंस्टेंट वेलोचिटी सो पर जा रही तो जी एफेक्टिव की वैली जी ही हो जाएगी कोछ चेंज नहीं आएगा पर अगर लिफ्ट मूविंग अपवर्ड विदा एक्सलेरेशन ए मालों कि एक एक एक्सलेरेशन एस उपर जा रही हो ठीक है अगर हम दूसरी बात करें कि अगर लिफ्ट नीचे एक्सलेरेशन डाउनवर्ड जा रही है एक्सलेरेशन एसे तो चैस्ट यहां पर माइनस आ जाएगा और फॉर्मले में जी एक्टिव की जाएगा अब जी माइनस ए रखते होगे अगर जी रो हो गया तो वन अपॉन जीरो क्या होता है वन अपॉन जीरो इंफिनिटी होता है आप समझ गयोगे हैं पर कैसे इंफिनिटी आया अगर हम बात करें किसी वीकल कि अगर हम वीकल को एक्सलेरेटिंग फ्रेम बानके चलें तो यहां पर यहां पर चेंज होंगी सिमिलर्ली अगर मैं बात करूँ वन चार्ज स्फियर की जो कि और रहा है वर्टिकल इलेक्ट्रिक फील के अंदर तो जी एफेक्टिव के वैल्यू ऐसे चेंज होगी जो कि आपको यहां पर फॉर्मले के फॉर्मले में जी एफेक्टिव की वैल्यू डाल दोगे और आपक सब्सक्राइब करें तोम हगा इसल्टन डिस्पोद्ल attain कश का होगी तो रेजुन इस्पेसमेंट का फ़मला हमारा क्या ऑता है स्क एक डौर्गा क्रेंगे तो ज्erv assurance एक वीद्सक्राइब का फो एच यह एक चईद धीज मेघर साइगा फाईगा एक आरस लिगा ऐसान ओमे तो यह आपको आधा रखना है रिजल्टें एंपलिट्व का आपको क्या थो ने कुशन के आपको ऐंपलिट्व देशनगे थी टेज रखाओ औह फिर अनिकाल भी सकते हो ठीडा तो यहां वेल्यूश करोगे आप तो एम्पलिट्विट्वेगी वेल्यू आजाएगी और बूच्छ निकाल लें बाक्या वेल्यूस्पूट करो तो ए रिजल्टेंट एन फाई की वैल्यू आपको देखने को मिलेगी आए होप कि आपको वीडियो पसंद आयो आपको वीडियो लेक्च्छ पसंद आयो तो गाई आपको कुछ नहीं को सबस्क्राइब करना है मेरे इस चैप्टा की जो पीडियाफ है गाई हो हमारे वेबसाइट www.eng.in पर आपको देखने को मिलेगी जाके डाउनलोड कर सकते हो और गाइस चैनला को प्लीज सब्स्क्राइब करते हो जाना और शेर करते हैं सबी वीडियो को आई होप कि आपको वीडियो पसंद आई हो विडि इस वीडियो जब तक कि लीज टेप्लेश गुडबाई बबाई